स्वार्व गांगुलीक कैसी कप्तारी रहती एक तो आपने बताया कि द्यादा की गनपटी सफेद हो गई स्वार्व गांगुलीक एक्चुली ऐसान है बहुत सारे प्लेयर के उपर मैं तो ऐसान मन्द हूं का कि उनके वजह से मैं इंडिया खेला वो जॉन राइट क्योंकि जब वो कैटन बने तो उन्होंने कोई भिदभा होतना ही कि तु कहीं से भी हो भिदभा होता था मतले कलिकता था उनको कि स्वार्ग्टर को लगता था ता कि जो अच्छी कर्येड हो रही है वो सी महारास्टर में और मुंभां मुंबई के लोग बड़े बड़ा खेलते हैं या करनाटे का बैंगलोर में खेलते हैं तो सेलेक्टर्स का ऐसा मानना था कि यहां से प्लेयर निकलते हैं पर जब सवरा गाउंगरी निकले बने कैप्टेन तो उन्हों बोला नहीं टैलेंट पूरे दुनिया में पूरे इंडि तो जॉन राइड ऐसा निकले दिली के लिए खेलो तो जॉन राइड ऐसा फॉरेन कोच उसने पहले इंडिन कोचे बहुत थे तो उनकी जो निगाथ ही ऐसी थी मतलब जो भी दिख रहा सामने पर हेलिकॉप्टर भी जहुरी होता कि आप यहां से लीक को दोखो तो आपका दैरा बढ़ जाता है वो जॉन राइड ने किया लोगों से पूछना है मुझसे पूछा कि यार कौन अच्छा खेलता है डॉमस्तिक में क्या अप लेयर तो उनको इंट्रेस्ट था बात करने का गांगली ने काम किया कि किसी गाहों से किस अलाके साथ है फ्राइड भी पढ किस तरह सा उनके मेंटालिटी है और यह जॉन राइड गांगली ने मिलके वो जो एक बदलाव लाए इंडिन करकेट में जब हम खेलने पर अच्छा शुरुआत कर दी नंबर साथ पर मैंने मैच जिताया है तो उनके गांगली का बहुत रोल है गांगली ने भी हमें नंब जब बॉल तीसरंग बना रहे हो में लिए आपना काम कर दिया ऐस गुड एस समबड़ी इस गडिग नाइन एन अपनर तो वह कर दिया तो वह कर दिया रिफ्रेंस की तुम जो सवाग काम कर रहे है और आप फुनिशिंग का रोल कर रहो आपका वही योगदाने टीम में इत यह नहीं बोले ऑगजैकलि कि कभी तीन ग्र मिलें कभी लिए आर मिलें कभी टीम के लिए लिए मारने में आउट हो ग्या पर सवृप गांगली की भरहोसा हम पह था अजिकि अपर त bok लोग ़ोले है तुम नभर साथ तुम के लिए लगे हो मैं आपको बाक करों रहो। ये यह शिरूटी थी उनके तरफ से. इसलिए क्या सौरफ गांगली और जॉन राइट की का दौर बीता तो आपको फिर मौके नहीं मिले? फरक पड़ा मुझे, बिल्कुल सही बात बोले आपने, क्योंकि जो नए कोचेश आते हैं, नए कैपने, नए सेलेक्टर भी होते हैं, उस ताम किरन मोरे थे, किरन मोरे, जाउन राइट, गांगली यह तीनों कैसे अभी अगर कर चीफ सेलेक्टर हैं, रोई शर्मा है, द्रव पर जब गांगली गए, जॉन राइट गए, सेलेक्टर चेंज हो गया, वे इन सर्कर सेलेक्टर बन गया, वे इन सर्कर साफ, ग्रेग चैपल आगए, तो उनकी अपनी मांग सिकता दी, उनका अपना सोचने का तरीका था, उनको प्लेयर अपने तरेकेश चाहिए थे